हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में राजस्थान ASSISTANT PROFESSOR के PYQ कराए जाएंगे। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR exam की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपने स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप Bihar state exam, PGT exam की तैयारी कर रहे हैं तो शाम को पाँच बजे क्लास होती है, उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। अभी तक जितने भी क्लासेस हुई हैं उन सभी का फोल्डर बना दिया गया है, आप प्लीज़ प्लेलिस्ट से देख सकते हैं उन क्लासेस को। बस कुछ ही देर में क्लास स्टार्ट होने वाली है। एक सेकेंड, ओके। प्रश्न है, Sociology at the cross roads के लेखक या लेखिका कौन है? Ralph Linton, Leela Dubey, T H Marshall, Irawati Karve यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। पुस्तक का नाम क्या है? Sociology at the cross roads, और ये आपके नेट एग्जाम में पूछी गई है। यहाँ पर सही हो जाएगा टी एच मार्शल, ठीक है, टी एच मार्शल यहाँ पर राइट होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, मानव विवाह, मानव विवाह का एक इतिहास नामक पुस्तक किसने लिखी है? Kathleen Guff, A M Shah, Edward Westermarck, K M Kapadia यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? मानव विवाह का एक इतिहास, ये पुस्तक किसकी है? किसकी हो जाएगी? वेस्टरमार्क की हो जाएगी। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। एक विवाह का इन्होंने सिद्धांत भी दिया है। प्रश्न है, अगस्त कॉम्ट की पुस्तक the course of positive philosophy ये तीन खंड में है, चार खंड में है, छः खंड में है या फिर आठ खंड में है, ये बताना है। The course of positive philosophy पुस्तक का नाम है।
और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा छः खंड। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। अब अगर इस पुस्तक की बात की जाए तो इसमें इन्होंने कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स दिए हैं, जैसे कि प्रत्यक्षवाद की जो अवधारणा है इसकी बात इन्होंने इस पुस्तक में की है। त्रिस्तरीय जो इनका सिद्धांत है वो इसमें दिया है। विज्ञानों का जो संस्तरण है, है ना, वो भी दिया है। त्रिस्तरीय सिद्धांत को प्रगति का नियम भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा, इस तरीके से भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा प्रत्यक्षवाद की अवधारणा दी है। अगर बात की जाए विज्ञानों के संस्तरण की तो ये भी इस पुस्तक में दिया है इन्होंने, जिसमें कि आपको बताया गया है समय समय पर कि गणित की बात की, गणित शास्त्र यानी कि मैथमेटिक्स की बात, मैथ्स की बात पहले की है, एस्ट्रोनॉमी की बात की है, फिर physics, chemistry, biology and sociology की इन्होंने बात की है, ठीक है। तो यहाँ पर विज्ञानों का संस्तरण हो गया। फिर इसके अलावा सामाजिक स्थैतिकी और सामाजिक गतिकी की बात भी इन्होंने, और इसके अलावा न केवल इसकी धर्म बल्कि समाजशास्त्र यानी कि सोशियोलॉजी की भी बात इन्होंने अपनी इस पुस्तक में की है, ठीक है। और अगस्त कॉम्ट जो कि समाजशास्त्र के जनक हैं, और इन्होंने 1838 में समाजशास्त्र शब्द दिया था और इससे पहले इन्होंने सोशल फिजिक्स इस शब्द का यूज़ किया था। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है Marxism the unity of theory and practice, ये पुस्तक किसकी है, इसके लेखक कौन है? Peter Embla, A G Mayer, P S Cohen, D P Mukherjee यहाँ पर ऑप्शंस हैं। Marxism the unity of theory and practice, सही क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर ए जी मेयर होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज का प्रकाशन हुआ था 1847, 1851, 1856, 1859। सही क्या होगा? 1859, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है पुस्तक से संबंधित है फीडर्स ऑफ इंडियन कल्चर किसकी है? N K Bose, B S Upadhyay, G S Ghurye, B K Roy, B K Roy Burman यहाँ पर ऑप्शंस हैं। फीडर्स ऑफ इंडियन कल्चर सही क्या होगा? बी एस उपाध्याय, बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है village caste gender and method किसकी है? Andre Beteille, M N Srinivas, Yogesh Atal, S C Dubey यहाँ पर हैं। Village caste gender and method किसकी हो जाएगी? Village caste gender and method M N Srinivas, M N Srinivas option B यहाँ पर राइट है। Religion and the Cooks of South India ये भी इनकी पुस्तक है, तो बी हो जाएगा यहाँ पर सही। इस पुस्तक में इन्होंने संस्कृतिकरण की अवधारणा दी थी religion and society among the Cooks of South India में।
प्रश्न है, निम्न युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? Patterns of culture R Benedict, methods in social research Goodhart, the golden bough Tylor, Andaman Islanders Radcliffe Brown. एक गलत है वो बताना है। द गोल्डन बो किसकी है? फ्रेजर की है, टाइलर की नहीं है, ठीक है, फ्रेजर की है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, सिस्टम ऑफ पॉजिटिव पॉलिटी का प्रकाशन इसके बीच हुआ था। सही क्या होगा? सही होगा 1851, 1851 से 1854, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, पुस्तक से ही संबंधित है, communalism, contest, religion, modernity and secularisation किसकी है पुस्तक? Asghar Ali, Achin Vanaik, Prabhat Patnaik, M S A Rao यहाँ पर ऑप्शंस हैं। राइट आंसर वनायक हो जाएंगे, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, delinquent boys the culture of the gang किसकी है? W Harold, Albert Cohen, Lombroso, Raphael Garofalo options हैं यहाँ पर। डेलिक्वेंट बॉयज़ किसकी है? नेट के एग्जाम में पूछी गई है, एल्बर्ट कोहेन की है, बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, मैरिस कारस्टेयर्स की पुस्तक ट्वाइस बोर्न में भारत के किस राज्य में जाति संबंधी गुणों का चित्रण है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र यहाँ पर ऑप्शंस हैं। राइट आंसर राजस्थान होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, सोशियोलॉजिकल थियोरीज ऑफ टुडे ये पुस्तक किसकी है? Sorokin, D F Pocock, Neil J Smelser, Alex Inkeles यहाँ पर ऑप्शंस हैं। एंड ये लास्ट क्लास है पीवाईक्यू से रिलेटेड। इसके बाद देखते हैं क्या कराया जाएगा, हो सकता है कुछ कॉन्सेप्ट्स uh, करा दिए जाए जो कि नहीं कराए गए हैं, उनसे संबंधित जो एमसीक्यूज़ हैं और या फिर जो फैक्ट्स हैं इंपॉर्टेंट उन्हें क्लास में कराया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, सोशियोलॉजिकल थ्योरीज ऑफ टुडे ये किसकी है? सोरोकिन की है, ठीक है, सोरोकिन की है। और इससे पहले जो भी क्लासेस हुई हैं पीवाईक्यू से रिलेटेड उनका फोल्डर बना दिया गया है, ठीक है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। पहली बार अगर आप क्लास को देख रहे हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है पुस्तक से संबंधित, द जर्मन आइडियोलॉजी किसकी है? Karl Marx, Rolf Dahrendorf, Louis Althusser, Herbert Marcuse यहाँ पर ऑप्शंस हैं। द जर्मन आइडियोलॉजी किसकी हो जाएगी? द जर्मन आइडियोलॉजी किसकी है पुस्तक? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर?
कार्ल मार्क्स की है, ठीक है। The German ideology Karl Marx की है और इस पुस्तक में इन्होंने द्वंद्वात्मक भौतिकवाद और ऐतिहासिक भौतिकवाद की बात की थी, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दास कैपिटल भी इनकी ही पुस्तक है, द होली फैमिली ये भी इनकी ही पुस्तक है। इन पर तो पूरी क्लास ली जा चुकी है, इनके जो थियरीज़ हैं, कॉन्सेप्ट हैं, इनसे रिलेटेड जो स्टेटमेंट से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं उस पर एक पूरी क्लास हुई थी और फिर जो एमसीक्यूज़ हैं उन्हें भी क्लासेस में कंप्लीट कराया गया था। द कार्ल मार्क्स के नाम से फोल्डर आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा, उसे ज़रूर देख लीजिएगा ये, क्योंकि कुछ थिंकर्स ऐसे होते हैं जो आपके हर एग्जाम्स में पूछे ही जाते हैं, ठीक है, और इम्पॉर्टेंट भी हैं, इनकी जो थियरीज़ हैं वो इन का, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे ज़रूर देख लीजिएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। प्रश्न है पुस्तक से संबंधित फंडामेंटल क्वेश्चंस ऑफ सोशियोलॉजी किसकी है? Peter Townsend, Sorokin, George Simmel, Weiner यहाँ पर ऑप्शंस हैं। राइट आंसर यहाँ पर जॉर्ज सिमेल होगा। जॉर्ज सिमेल ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। प्लांट इकोनॉमी फॉर इंडिया ये किसकी है? जवाहरलाल नेहरू, के Visvesvaraya, Mahatma Gandhi, Montek Singh. Plant economy for India ये भी कई बार पूछी गई पीजीटी के एग्जाम में, नेट के एग्जाम में, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर राइट। प्रश्न है भारत की प्रजातियां एवं संस्कृतियां नामक पुस्तक के लेखक कौन है? R C Guha, D N Majumdar, Irawati Karve, D P Mukherjee यहाँ पर ऑप्शंस हैं। भारत की प्रजातियां एवं संस्कृतियां ये किसकी हो जाएगी? ये हो जाएगी डी एन मजूमदार की। बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है Protestant ethics and the spirit of capitalism ये किसकी है पुस्तक? Robert K Merton, Parsons, George Simmel, Max Weber यहाँ पर ऑप्शंस हैं। तो ये किसकी है? मैक्स वेबर की आपको पता है। द रिलीजन ऑफ इंडिया इनकी है, अभी बताया गया था। जो इससे पहले वाली आज ही की जो क्लास हुई थी पीजीटी वाली शाम को पाँच बजे, उसमें भी काफ़ी चीज़ें बताई गई हैं, इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो बुक्स हैं उन्हें बताया गया है और इनके जो कॉन्सेप्ट्स हैं, इन्होंने समाजशास्त्र का जो अध्ययन बिंदु है किसे बताया था, सोशल एक्शन को बताया था, जिसकी स्टडी के लिए इन्होंने दो मेथड्स की भी बात की थी, व्याख्यात्मक बोध और आइडियल टाइप की। इसके अलावा अगर इनकी बुक्स की बात की जाए तो the methodology of social science इनकी पुस्तक है, है ना, मैक्स वेबर की the methodology of social science ये एक पुस्तक है, इकोनॉमी एंड सोसाइटी पुस्तक है और the theory of social and economic organisation करके पुस्तक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जिसे आपको याद रखना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर पुस्तकें दी गई हैं, बताइए देखकर। ये सभी पुस्तकें आपने कहीं ना कहीं पढ़ी हैं और सोशियोलॉजी के इंपॉर्टेंट बुक्स पर तो पहले ही क्लास ली जा चुकी है।
यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? ह्यूमन सोसाइटी की बात की जाए तो ये किसकी पुस्तक हो जाएगी? किंग्सले डेविस की हो जाएगी। सोसाइटी की बात की जाए तो ये मैकेवर एंड पेज की हो जाएगी, ठीक है। सोसाइटी किसकी है? मैकेवर एंड पेज की है। Division of labour in society ये दुर्खीम की हो जाएगी। फिर sociology a guide to problems and literature ये हो जाएगी टी बी बोटोमोर की। तो ऑप्शन यहाँ पर डी राइट आंसर होगा। प्रश्न है social theory and social structure नामक पुस्तक के लेखक कौन है? R K Merton, Parsons, S F Nadel, Levi Strauss यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? Social theory and social structure, बताइए राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? Social theory and social structure ये किसकी हो जाएगी? मर्टन की हो जाएगी, ठीक है। Social theory and social structure Merton की हो जाएगी। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सोशल स्ट्रक्चर एंड एनोमी भी इनकी पुस्तक है, ठीक है। और नियमहीनता पर भी इन्होंने बात की थी, लेकिन नियमहीनता की बात की जाए तो ये जो अवधारणा है मुख्यतः वो दुर्खीम की है, लेकिन इस पर बात भी इन्होंने ही की है, ठीक है। मिडिल रेंज जो थियरी है, मध्य स्तरीय जो सिद्धांत है या जिसे मध्य अधि मध्य अभिसीमा का सिद्धांत या मध्यम मार्ग का सिद्धांत कहा जाता है, ये भी इन्होंने ही दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर ए हो जाएगा सही। प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विचार पद्धति व्याख्यात्मक रूप निर्देशन का उदाहरण नहीं है? प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद, नृजातीय पद्धति शास्त्र, मार्क्सवाद, प्रघटना शास्त्र। यहाँ पर सही क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा? मार्क्सिज्म होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, मीरा कोसाम्बी ने किन तीन औपनिवेशिक बंदरगाह शहरों के शहरी आकृति विज्ञान का अध्ययन किया है? Right answer Madras, Mumbai and Kolkata होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? फील्ड वर्क से देखिए है, बीसीपाड़ा एफ जी बेली है, सेनापुर विलियम रो है, किशनगढ़ी मैके मेरेट है, शामीरपेट ए एम शाह। तो इसमें तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। शामीरपेट पर किसका है? एस सी दुबे का है, श्यामाचरण दुबे का है, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। इन्होंने जो एस सी दुबे, इन्होंने बहुल परंपरा की अवधारणा दी है, प्रभु व्यक्ति की भी अवधारणा दी है इन्होंने, कमार जनजाति पर इनका अध्ययन रहा है, द कमार नाम से भी इनकी पुस्तक है। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक प्रकार बी के रॉय बर्मन के मैत्री भाव की अवधारणा से नहीं है?
सही क्या होगा? श्रेष्ठ समाजन होगा। श्रेष्ठ समाजन डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा कितने सतत विकास लक्ष्य अपनाए गए हैं? तो कितने हो जाएंगे? सेवनटीन हो जाएंगे। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन प्रबोध काल के संबंध में असत्य है? प्राकृतिक जगत की तरह सामाजिक दुनिया भी नियमों से शासित है। परंपरागत सत्ता में विश्वास की अस्वीकार्यता, विश्वास की समाज का स्रोत ईश्वर है। प्रबोध काल से सबसे अधिक प्रभावित कार्ल मार्क्स थे। गलत पूछा जा रहा है और यहाँ पर सी होगा, विश्वास की समाज का स्रोत ईश्वर है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, कौन सा कारक द्वंद्ववादी विश्लेषणवादी से संबंधित नहीं है? वाद, प्रतिवाद, अतिरिक्त मूल्य या फिर संवाद। क्या होगा? सरप्लस वैल्यू होगा। वाद, प्रतिवाद, संवाद तो है, सरप्लस वैल्यू नहीं है। सरप्लस वैल्यू का कॉन्सेप्ट किसका है? कार्ल मार्क्स का है। ये भी बताया गया है, पूरी क्लास में कंप्लीट थ्योरी कराई गई है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर राइट। प्रश्न है, सृजनशीलता सृजनात्मकता के विकास का प्रतिमान का जो प्रतिपादन है वो इनमें से किसके द्वारा किया गया है? Guilford, H Gardner, J J Gardner, L Vygotsky. यहाँ पर सही क्या होगा? यहाँ पर गार्डनर होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? सावयवी एकता दुर्खीम, प्रतिमान परिवर्त पार्सन्स, आत्मदर्पण दर्शन सी एच कूले, व्यक्तिवादी प्रकारवाद आर के मर्टन। यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? सही नहीं है पूछा जा रहा है। व्यक्तिवादी प्रकारवाद के अंदर कौन आते हैं? मेलिनोवस्की आते हैं। कौन आते हैं? मेलिनोवस्की आते हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। एंड लास्ट क्वेश्चन है, कॉल मैनहिम का आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया किस उपागम का प्रतिनिधित्व करता है? ऑप्शंस है प्रकारवादी उपागम, मार्क्सवादी उपागम, प्रकारवादी एवं मार्क्सवादी उपागम या फिर वेबरवादी उपागम। सही क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा प्रकार्यवादी एवं मार्क्सवादी उपागम। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो आज के क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी सर्व करिएगा।